Ranbir Kapoor ने कहा, ये तो लॉकडाउन हो गया, नहीं तो मिस भट्ट से मैं Aliya Bhatt को मिसेस Kapoor बना देता। वेल, ये स्टेटमेंट्स क्या वाकई में Ranbir kapoor एक्सेप्ट कर रहे हैं आलिया के लिए? क्या है पूरी खबर मिस सांटा आपको देगी इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दें कि Ranbir और आलिया की जोड़ी हमेशा से सबसे पॉपुलर बॉलीवुड कपल में से एक है ये दोनों। वेल, आपको बता दें कि वेल, Ranbir और आलिया की शादी को लेकर फैंस सुपर एक्साइटेड हमेशा से रहते हैं। हाल में ही आलिया के भी इंटरव्यूज हुए थे जिसके दौरान उनसे शादी के ही सवाल पूछे गए थे और अब Ranbir से भी शादी के सवाल पूछे गए हैं। ऐसे में Ranbir ने ये कहा है, वो तो लॉकडाउन आ गए, महामारी आ गई, नहीं तो हमारी डील लगभग फाइनल थी। अब इस खबर पर मैं कुछ ज्यादा बोलकर नजर नहीं लगाना चाहूंगा। यानी कि इससे तो साफ है जिस तरीके से Ranbir ने ये जवाब दिया है, यानी कि अगर लॉकडाउन नहीं हुआ होता तो डील फाइनल थी का मतलब कि शादी तो तय थी और शादी होने वाली थी, लेकिन लॉकडाउन की वजह से फिलहाल पॉज लग गया है और जल्द ही इन दोनों की शादी की खबरें आप तक पहुंच सकती हैं। ये खबरें लगता है पुख्ता है जिस तरीके से Ranbir ने इंटरव्यू के दौरान कहा है। वेल, Ranbir ने Aliya Bhatt को अपनी गर्लफ्रेंड एक्सेप्ट किया है और कह रहे हैं मेरी गर्लफ्रेंड बहुत ही ओवर अचीवर है, उन्हें सब कुछ करना होता है, सिंगिंग, राइटिंग, डांसिंग हर कुछ करती हैं। उनके सामने मैं अंडर अचीवर लगता हूं क्योंकि मुझे इतनी कुछ नहीं है जितनी उनको एक्साइटमेंट होती है हर चीज़ों के करने के लिए। वेल, आपको बता दें कि Ranbir ने आलिया के लिए बहुत ही सारी तारीफें की हैं, जिस तरीके से अपनी गर्लफ्रेंड Aliya Bhatt को लेकर तारीफ कर रहे हैं और अपनी गर्लफ्रेंड के लिए बोल रहे हैं कि जल्द ही, अ, शादी के लिए खबरें हो सकती है, हो सकता है कि जल्द ही Ranbir ये गुड न्यूज अपने फैंस तक शेयर करें। वेल, इस खबर से आप कितने खुश हैं, कितने एक्साइटेड हैं Ranbir और आलिया की जोड़ी को लेकर, क्या कुछ कहना चाहेंगे कमेंट करके सीधे से बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।